भारत में बुद्ध को भुला दिया गया, बुद्ध को भुला दिया गया, इसलिए बुद्ध पूर्णिमा को भी भुला दिया गया। लेकिन फिर भी धर्म की जड़ें हैं, हरी रहती ही है। बहुत सारे बौद्ध अनुयायी हैं जो पूरे देश भर में फैले हुए हैं। बौद्ध धर्म में पांच शील हैं। पांच शील का मतलब पांच बातें हैं। जो व्यक्ति उन पांच बातों को आचरण में उतारता है उसका जीवन श्रेष्ठ हो जाता है।
और आप लोग जैसे बौद्ध धर्म को आप लोग प्रचार करते हैं, उसका प्रचार प्रसार करते हैं, तो आप लोगों का उसमें मुख्य थी मतलब मुख्य उद्देश्य, मुख्य थीम क्या होता है?
अभी ऐसा नहीं है, नेशनल हॉलीडेज में नहीं आता। ये राज्य सरकारें अपने अपने लेवल पर बुद्ध पूर्णिमा की छुट्टियां कर देती हैं। मान लो कोई इस्लाम को मानने वाला है और वो क्रोध नहीं करता है, वो चोरी नहीं करता है, वो व्यभिचार नहीं करता है, या ईसाई को मानने वाला है या हिंदू को मानने वाला है, कोई भी है, वो पांच बातें तो जीवन कल्याण की बातें हैं। अब झूठ बोलने वाला किस धर्म का समर्थक थोड़ी हो सकता है। दुराचारी व्यक्ति कभी सम्मानित नहीं हो सकता। नशा किसी भी जगह अच्छी बात नहीं है। तो बुद्ध ने जो सिद्धांत दिए वो जन साधारण के कल्याण का सिद्धांत है।
नमस्कार, मेरा नाम अंकित भारद्वाज है और आप Public Prole Points और सीसीएन न्यूज़ 24 देख रहे हैं। बुद्ध पूर्णिमा है और बुद्ध पूर्णिमा को लेकर के आज बौद्धों के द्वारा एक महा कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। अभी हमारे साथ बौद्ध भिक्षु डॉक्टर करुणाशील राहुल जी मौजूद हैं। इनसे हम लोग कुछ बात करेंगे, चूँकि बुद्ध पूर्णिमा का त्यौहार और इसकी छुट्टियां भी जाता है और ये त्यौहार भी हर जगह लोग मनाते हैं, लेकिन इसके पीछे की क्या कहानी है, क्यों लोग इस छुट्टी को मनाते हैं, बुद्ध पूर्णिमा को क्यों मनाते हैं, इसके बारे में हम लोग जानते हैं। सर, सबसे पहले स्वागत है आपका।
आपका बहुत बहुत साधुवाद।
अच्छा, पहला सवाल आपसे करना चाहूँगा कि बुद्ध पूर्णिमा लोग क्यों मनाते हैं?
देखिए, जो लोग महाकारुणिक बुद्ध के अनुयायी हैं, बौद्ध धर्म को मानने वाले हैं, उनके लिए ये सबसे महत्वपूर्ण पर्व है। बैसाख माह की पूर्णिमा ये हमारा बौद्ध उत्सव है और इसका महत्व इसलिए है कि इस दिन तीन अद्भुत घटनाएं घटी। सिद्धार्थ गौतम का जन्म बैसाख माह की पूर्णिमा को हुआ और उन्होंने गृह त्याग करने के बाद संबोधि का प्रयत्न किया, तो बैसाख माह की पूर्णिमा को ही उन्हें ज्ञान उपलब्ध हुआ, वो सम्यक संबुद्ध बने। और उसके बाद 45 वर्षों तक लगातार धर्म का प्रचार करते करते बैसाख माह की पूर्णिमा को ही उनका महापरिनिर्वाण हुआ। तो जन्म की घटना और परिनिर्वाण की घटना, मतलब दुनिया से विदा होने की घटना और उनका बुद्ध बन जाना, ये तीनों घटनाएं बुद्ध पूर्णिमा के दिन ही घटी। और इसके साथ एक बात और जुड़ी है, ये तीनों की तीनों घटनाएं खुले आसमान में घटी। सिद्धार्थ का जन्म भी लुम्बिनी के साल वन में हुआ, खुला आसमान था। ज्ञान प्राप्ति भी bodhgaya में बोधि वृक्ष के नीचे हुई, आसमान खुला था। और महापरिनिर्वाण भी कुशीनारा के सालवन में हुआ तो वहाँ भी खुला आसमान था। तो बुद्ध ही दुनिया में एकमात्र ऐसे व्यक्तित्व हैं जिनके जीवन की तीन महत्वपूर्ण घटनाएं एक ही दिन घटी हैं। इसलिए ये बड़ा अद्भुत पर्व है। ये तीन विशेष अवस्थाओं के साथ तीन युग है, पावन पर्व जोड़कर जब एक पर्व बना है तो दुनिया के सारे बौद्ध अनुयायी इस दिन को पर्व के रूप में मनाते हैं, बुद्ध को याद करते हैं, उनके प्रति अपनी श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं और उनकी शिक्षाओं के प्रति संकल्पित होते हैं, दान पारमिता करते हैं, लोगों के लिए कल्याण का काम करते हैं। तो ये बहुत सुंदर पर्व है, बहुत अद्भुत पर्व है। क्योंकि भारत में बुद्ध को भुला दिया गया, बुद्ध को भुला दिया गया, इसलिए बुद्ध पूर्णिमा को भी भुला दिया गया, लेकिन फिर भी धर्म की जड़ें हैं, हरी रहती ही है। बहुत सारे बौद्ध अनुयायी हैं जो पूरे देश भर में फैले हुए हैं, वो इस दिन पर्व मनाते हैं। आप देख रहे हैं आज पाटलिपुत्र में भी पर्व मनाया जा रहा है, तीन दिन से कार्यक्रम चल रहा है और पूरी दुनिया में, पूरे विश्व में बुद्ध पूर्णिमा का उत्सव मनाया जाता है।
और छुट्टी भी इसकी, ये आप बोल रहे भुला दिया गया है, पूरे देश में इसकी छुट्टियां मनाई जाती है, नेशनल हॉलीडे इसको माना जाता है।
नहीं, अभी ऐसा नहीं है, नेशनल हॉलीडेज में नहीं आता। ये राज्य सरकारें अपने अपने लेवल पर बुद्ध पूर्णिमा की छुट्टियां कर देती हैं, या इसे जैसे हम वैकल्पिक अवकाश के रूप में लेते हैं वो है। अभी बुद्ध पूर्णिमा को राष्ट्रीय पर्व के रूप में छुट्टी घोषित नहीं की गई है।
बहुत सारे राज्यों में इसको लेकर के,
कुछ राज्यों में है, बहुत सारे राज्यों, कुछ राज्यों में है जी।
और आप लोग जैसे बौद्ध धर्म को आप लोग प्रचार करते हैं, उसका प्रचार प्रसार करते हैं, तो आप लोगों का उसमें मुख्य थी, मतलब मुख्य उद्देश्य, मुख्य थीम क्या होता है?
देखिए, बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार का मुख्य थीम ये है, जैसा बुद्ध ने कहा है, मनुष्य के जीवन में दुख ही दुख है और दुखों से वो पीड़ित है, दुखी है। तो बुद्ध की जो शिक्षाएं हैं हम उन्हें बताते हैं और जो व्यक्ति उनको सुन करके अपने आचरण में उतार लेता है उसका जीवन सुखी हो जाता है, वो दुख से मुक्त हो जाता है। तो बुद्ध के धर्म का यही एक मकसद है कि लोगों के दुखों को दूर किया जाए और उन्हें सुख का मार्ग दिया जाए। तो यही बुद्ध की शिक्षाएं हैं, ये उनकी देशनाएं हैं और बौद्ध भिक्षु भी यही संदेश लोगों को जा जा करके देते हैं।
आप लोग अपने प्रचार प्रसार के लिए क्या क्या कर रहे हैं अभी फ़िलहाल? चूँकि जैसे कि अभी आप लोगों ने एक कार्यक्रम का आयोजन किया, उसमें बहुत संख्या में लोग भी यहाँ पर आए हैं और बातचीत कर रहे हैं, और आप लोग जिस तरह से प्रचार प्रसार, जिस तरह से ज्ञान दे रहे हैं, तो लोग उसको बैठ करके सुनते हैं और आप उसको फॉलो भी करते हैं। तो और इसके अलावा और आप लोग क्या क्या करते हैं? क्योंकि आपका गया में बहुत बड़ा मंदिर भी है और हम लोग भी रेगुलर उधर पे घूमने जाया करते हैं, तो आप लोगों का जैसे शांति जगह पे आप लोग बैठते हैं और उसका कुछ कुछ स्लोगन, कुछ एक कुछ मंत्र भी होता है, उस मंत्र को भी कुछ बताएं कि इस मंत्र का मतलब, चूँकि बहुत हाईलाइटेड मंत्र होता है आप लोगों का।
देखिए, ऐसा है, बौद्ध भिक्षु जो बुद्ध ने जीवन जीने की राह बताई, उसी विचार को जनता तक पहुंचाने का काम करता है। जैसे बौद्ध धर्म में पांच शील हैं। पांच शील का मतलब पांच बातें हैं। जो व्यक्ति उन पांच बातों को आचरण में उतारता है उसका जीवन श्रेष्ठ हो जाता है। जैसे मैं प्राणी हिंसा नहीं करूंगा, चोरी नहीं करूंगा, दुराचार नहीं करूंगा, झूठ नहीं बोलूंगा और नशा नहीं करूंगा। ये पांच मूल बातें हैं और ये प्रत्येक बौद्ध अनुयायी के लिए जरूरी है कि वो इनका पालन करे। और जो व्यक्ति इनका पालन करता है उसका जीवन सुखी होता है। तो ये जीवन के मापदंड हैं और ज़रूरी नहीं कि केवल बौद्ध बन के ही पांच बातों को माना जाए। ये पांच बात जो भी मानेगा उसी का जीवन सुंदर हो जाएगा। जैसे मान लो कोई इस्लाम को मानने वाला है और वो क्रोध नहीं करता है, वो चोरी नहीं करता है, वो व्यभिचार नहीं करता है, या ईसाई को मानने वाला है या हिंदू को मानने वाला है, कोई भी है, वो पांच बातें तो जीवन कल्याण की बातें हैं। अब झूठ बोलने वाला किस धर्म का समर्थक थोड़ी हो सकता है। दुराचारी व्यक्ति कभी सम्मानित नहीं हो सकता। नशा किसी भी जगह अच्छी बात नहीं है। तो बुद्ध ने जो सिद्धांत दिए वो जन साधारण के कल्याण का सिद्धांत है। लेकिन जो बुद्ध का अनुयायी है वो सहर्ष स्वीकार कर लेता है, जो बुद्ध का अनुयायी नहीं वो किंतु परंतु करने लगता है, मानता तो अंततः वो भी है। तो बुद्ध की जो शिक्षाएं हैं ये जीवन कल्याण की शिक्षाएं हैं और बुद्ध के धर्म का उद्देश्य ही जीवन को श्रेष्ठ बनाना है। इसके सिद्धांत में समता है, समता मतलब बराबरी, कोई छोटा बड़ा नहीं है। बंधुता है, हम सभी भाई भाई हैं, कोई भेद नहीं है, कोई छोटा बड़ा नहीं है। इसके साथ साथ सबको स्वतंत्रता है और सबके लिए न्याय है। तो समता, बंधुता के सिद्धांत पर करुणा मैत्री के व्यवहार के साथ स्वतंत्रता और न्याय पर आधारित जो बौद्ध धर्म है ये सबके कल्याण के लिए है।
मतलब, अ, ये ऐसा जरूरी नहीं कि कोई भी बौद्ध धर्म को अपनाए तभी ये पांच रूल को फॉलो करो, कोई भी इसको कर सकता है, वही आप लोगों का मकसद है।
देखिए, आपको गुलाब का फूल बहुत सुंदर लगता है। अब गुलाब तो गुलाब है, सुंदर तो सुंदर, खुशबू खुशबू है, जिसको भी लगे ले ले। ऐसे बुद्ध की शिक्षाएं तो सुंदर हैं, अद्भुत हैं, क-, कल्याणकारी है। जिसको अपने कल्याण की भावना जागृत हो जाए वही इस बात को मान ले। तो बुद्ध कोई सीमाओं का नाम नहीं है, बुद्ध के धर्म में कोई कर्मकांड नहीं है। भाई बुद्ध ये भी नहीं कहते कि पहले मेरी आरती उतारोगे तब मेरी बात मानोगे, या तुम ऐसा काम करो कि मैं खुश हो जाऊं तब तुम सुखी होगे। बुद्ध ने तो ये कहा है मैं किसी का मुक्तिदाता नहीं हूं, मैं तो कल्याण का मार्ग बता रहा हूं। जो इस मार्ग पर चलेगा उसका कल्याण हो जाएगा। उदाहरण के लिए किसी दवा कंपनी ने दवा बनाई कि बुखार उतारने की दवा है और डॉक्टर दवा का इस्तेमाल करता है। बीमार व्यक्ति को दवा चाहिए, ये दवा पहले पूछती है कि ये व्यक्ति हिंदू है, इस्लाम को मानने वाला, ईसाई को मानने वाला, बौद्ध को मानने वाला, तब असर करूंगी, नहीं करेगी ना। तो ये तो सिद्धांत हैं। अब ये पंखा चल रहा है, अब हवा सबको लगेगी, या कितने भी धर्मों के लोग बैठ जाएं, और धर्मों को छोड़िए, या चार पशु भी आके बैठेंगे उनको भी लगेगी <laughs> लगेगी ना। तो बुद्ध का धर्म, बुद्ध की शिक्षाएं मानव के कल्याण के लिए है, मानव कल्याण के लिए।
मानव के कल्याण। बहुत बहुत धन्यवाद। और जिस तरह से मैं आप अभी इन्होंने बताया, चूँकि बुद्ध बौद्ध बुद्ध जी का जो बुद्ध पूर्णिमा बुद्ध पूर्णिमा जो हम लोग मनाते हैं, क्यों मनाते हैं ये हमें भी आज अभी तक मालूम नहीं था, बस मनाया जाता था। हमारे बिहार में भी स्पेशली इसकी छुट्टियां भी मिलती है और उसके बावजूद बहुत लोगों को नहीं पता था। तो हमने सोचा कि क्यों ना बुद्ध पूर्णिमा के बारे में लोगों तक, आप लोगों तक बात पहुंचा दी जाए कि क्यों हमारे देश में बुद्ध पूर्णिमा मनाया जाता है। फिलहाल अगर आपको इससे और भी कुछ सवाल होते हैं तो Comment Box में जरूर बताएं और आपके पास अगले वीडियो में हम इसका भी जवाब लेकर के आएंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो शेयर करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।